आज मैं एक नया प्रोडक्ट का डेमो लेके आपके बीच आया हूं। नया प्रोडक्ट मेरा है dish drop concentrated dish wash liquid. इस लिक्विड को लेकर मैं डेमो करने के लिए आपके सामने हाजिर हूं। इस डिश ड्रॉप का कुछ खासियत आपको पहले मैं बता दूं। सबसे बड़ा खासियत यह है कि इसका जो क्लीनिंग है वो स्पार्किंग है, एकदम चमकीला बर्तन को साफ करता है। कोई भी धब्बा सूखने के बाद आपको नजर नहीं आएगा। और इस पर देखिए एक जगह लिखा हुआ है, ये मुहर मारा हुआ है, बायोक्विस्ट फार्मूला। इसके हर home care product Bioquest formula पर होते हैं, अर्थात ये हमारे वातावरण को या हमारे शरीर को या हमारे हाथों को जरा सा भी नुकसान नहीं पहुंचाते, क्योंकि ये डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड हैं और इसका जो फार्मूला है वो अपना पेटेंट है। थोड़ा इसके डाइल्यूशन पर बात करना है। सबसे बड़ा खासियत इसके डाइल्यूशन में है। सबसे पहले हम क्या करते हैं कि इसका एक प्राइमरी डाइल्यूशन बोतल यूज करते हैं। इसमें निशान बना हुआ है वन is to three, यानी जितना काला भाग है उतना हम पानी भरते हैं और जितना सादा भाग है उसमें हम डिश ड्रॉप का लिक्विड डालते हैं। तो इससे क्या होता है कि हमको एक लीटर का चार लीटर प्राइमरी लिक्विड प्राप्त होता है। फिर उस एक लीटर वाले लिक्विड से डबल दूसरी बार उसको फिर डाइल्यूट करते हैं। कटोरी में पानी ले लेते हैं, करीब 10 एम एल पानी है तो एक एम एल, फिर ये इसमें जो लिक्विड बना हुआ है वो एक एम एल लेते हैं। यानी टोटल एक लीटर से 40 लीटर तक डिशवॉशेबल लिक्विड बनाया जाता है। एक लीटर का खर्च करीब सोलह रुपए आता है। ऐसे अगर तोड़ करके देखा जाए तो ये काफी सस्ता और घर में उपयोगी है। इस प्रोडक्ट को इप्पा अवार्ड मिल चुका है कई बार, इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन अवार्ड इसको तीन बार चार बार, यानी ये वातावरण को नुकसान नहीं करता है, इसलिए इसको अवार्ड मिला है। डीईएफ डिजाइन फॉर एनवायरमेंट, ये प्रोडक्ट डीईएफ का भी मेंबर है। AISC international association for soap and detergent का भी ये मेंबर है। यानी कि सारी मान्यताएं यह तय करता है और हमारे हाथों को जरा सा भी नुकसान नहीं पहुंचाता है। आइए जरा इसके कंसंट्रेशन को इसकी सांद्रता कितनी गाढ़ी है, इसको हम एक डेमो से देखते हैं। एक बर्तन में, गिलास में हम पानी लेते हैं, इसमें एक गिलास हम पानी लेते हैं और आइए जरा देखते हैं कि इसका लिक्विड का कंसंट्रेशन क्या है। एक सीख लेते हैं एयर पाइप, उसमें हम जरा सा इस डिश ड्रॉप से छुआ देते हैं। छुआने के बाद इसको हम लेते हैं और थोड़ा फूंक लगाते हैं। इससे ये आइडिया लगता है कि एक बूंद जब इस पानी में गया तो इसमें ये कार्य कर रहा है, यानी एक बूंद डालकर भी हम अपने बर्तन को आसानी से साफ कर सकते हैं। Thank you.